आर्पी भारत केवल खबरें और कुछ नहीं नवश्टार मैंगो अंचली आर्पी भारत मैं आपका स्वागत करते हूँ तो चले शुरात करते हैं आज किसी खास खबर से संथाल समाजवादी काल से ही करते आ रहे हैं शोशल डिस्टैंसिंग का पालन किसी भी प्रकार का संक्रमन नहीं पाता है फैल जाम ताड़ा भले ही आज करणा वारस महामारी के कारंद केंडर से लेकर राज्य सरकार तक सोशल डिस्टैंसिंग का पनाने का दिशा नर्देश ते हैं लेकिन जारखंड के संथाल परगना में संथाल जुनजाती के लोग आदिकाल से ही शोशल डिस्टैंसिंग का बखूब या नुपारन करते आ रहे हैं शोशल डिस्टैंसिंग इनकी संस्कृती रही है यह लोग जो प्रणाम जिसे डूगो जोहार कहा जाता है बिनाश पर्ष किये हुए करते हैं यह लोग लोगों से हाथ भी नहीं मिलाते नाही चरन निस पर्ष करते हैं पर्वा पुरुष चला रहा है जो अपने आप में अद्बत है लहाज़ा किसी पर प्रकार का संगर्मन इन लोगों के बीश नहीं देखा जाता है इस बाबाद जाम तड़ा चिले के फते पर प्रखंट अंतर गते ताराबाद गाओं के चोटे श्वर मरांडी ने कहा कि सामाजिक दूरी हम लोगों का पुर्वदों से ही पालन किया जाता है हम लोग डोगो जोहार यानी प्रनाम दूर से ही करते हैं यही संस्कार है वही निनुलाल मरांडी ने कहा कि सोशल डिस्टेंसिंग का नुपालन आदिवासी समाज द्वारा काफी पहले से किया जा रहा है जामताडा से गौतम मंडल की रिपोर्ट हम लोग आदिवासी में पूर्व पुरुसों से ही यह जो समाजिक दूरी का पालन करते हैं रहा हैं अप लोग आदिवासी संस्क्रिटी में परनाम करने का त्या नियम है पुर्सपर खціर नहीं होता है कि हम्ताड़ा जिले में जो संथाल आदिवासी समुदाई के लोग हैं यह आज से नहीं बलकि अनादिकाल से ही सोसल डिस्टेंसिंग यानि समाजिक दूरी का अनुपालन करते आ रहे हैं जिस वज़ा इन लोगों में काफी कम बिमारियां और संकर्मन का खत्रा रहता है यह ल का अज스탁ाड लोगों को समाजी दूरी का अनुपालन करने का दिसा निर्दे से लेकिन पूरे संथाल पर गनां में आदिवासी समुदाई है ये लोग पुराने समय से ही इसका अनुपालन करते आ रहे हैं ये लोग जो परनाम करते हैं जिसे डोबो जोहर करता है इन लोगों द्वारा ना तो चरन इसपर्स किया जता है ना ही हाथ मिलाने का रिवाद है ये लोग एक मीटर की दूरी में रहकर ही डोबो जोहर करते हैं और भुमी को चरण इसपर्श करते हैं आप ही भारत के लिए जामतड़ा से गौतम मंदर